MLC के लिए नामांकन करने के बाद सपा के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य ने गठबंधन की नाराजगी को लेकर बड़ा बयान दिया है और दावा किया है कि MLC के लिए उम्मीदवारों का फैसला ओपी राजभर के साथ चर्चा के बाद लिया गया। इसी मुद्दे पर R9 News के संवाददाता अमितेष श्रीवास्तव ने स्वामी प्रसाद मौर्य से खास बातचीत की। क्या कुछ उन्होंने कहा, आइए सुनते हैं।
समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर उत्तर प्रदेश सरकार के पूर्व मंत्री स्वामी प्रसाद मौर्य जी अब विधान परिषद जा, जा रहे हैं। आ, सर, आपको पार्टी ने विधान परिषद भेजा है, जो विश्वास जता, जताया राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने, क्या कहेंगे?
समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव जी ने मुझे प्रत्याशी बना करके प्रदेश और देश के उन दलितों, पिछड़ों, गरीबों, वंचितों और उपेक्षित समाज के लोगों के साथ साथ गांव गरीब बेरोजगारों की आवाज़ को जो मैं बुलंद करता रहा हूं, वो पूरा का पूरा सम्मान इन समाज के लोगों को जाता है। और इसके लिए मैं समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को बहुत बधाई भी और धन्यवाद देता हूं।
पार्टी के भीतर रार भी शुरू हो गई है। केशव मौर्य ने कहा है कि हम सहयोगी दल आपके हैं, वो कहे कि हम पार्टी में नहीं रहेंगे, गठबंधन से अलग उन्होंने कहा है। ओम प्रकाश राजभर भी नाराज बताए जा रहे हैं। तो आने वाले उपचुनाव में, फिर लोकसभा चुनाव में इसका असर देखने को मिलेगा?
देखिए, रही बात हमारे गठबंधन के वरिष्ठ सम्मानित नेता ओम प्रकाश राजभर जी का सदैव सम्मान रहा है, आज भी है, आगे भी रहेगा। जो भी प्रत्याशी तय किए गए हैं वो श्री ओम प्रकाश राजभर जी से बात करने के बाद ही तय किए गए हैं, इसलिए नाराजगी का कोई प्रश्न ही नहीं उठता है।
बीजेपी सवाल खड़े कर रही है, कह रही है कि समाजवादी पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है।
भारतीय जनता पार्टी को अपने गिरेबान के अंदर झांक करके देखना चाहिए। दूसरों पर उंगली उठाने के पहले अपने पार्टी के अंदर कार्यकर्ताओं, विधायकों और सांसदों में जो घुटन लोग महसूस कर रहे हैं उसका एहसास उसे करना चाहिए। और सही मायने में भारतीय जनता पार्टी आज सभी मुद्दों पर पूरी तरीके से फेल हो चुकी है। अपनी असफलताओं को छिपाने के लिए आज सरकार स्वयं गैर कानूनी और अराजक हथकंडे अपनाकर विपक्ष को कुचलने के प्रयास कर रही है, इसके सिवाय कुछ नहीं।
बहुत शुक्रिया। यह है समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता स्वामी प्रसाद मौर्य जी, जो विधान परिषद जा रहे हैं, इसलिए समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव को शुक्रिया बोला है। साथ ही भारतीय जनता पार्टी पर तंज भी कसे हैं और साफ तौर पे कहा है कि बीजेपी अपनी असफलताओं को छुपा रही है। कैमरा पर्सन रोशन यादव के साथ अमितेष श्रीवास्तव, R9 News, Lucknow.